असलाम अलेक्ट में स्टुटेंट्स एकसाइज 1.5 वेस्टिन नमबर वन जिसमें हमने डिटर्मिनेंट पाइंड करना है पाइंड डिटर्मिनेंट अब दो फॉलिंग मेंट्रिस इस पार्ट है हमारे पास इस इकल टू-1-1-2-0 दिटर्मिन्ट को को अर्लेडी हम डिसकस कर चुके हैं इ्चर्मियन सिंबल लगाने के बात, डिटर्मिन लेने के बाद जो first element होगा वो multiply हो जाएगा last element के साथ और जो second element होगा वो multiply हो जाएगा third element के साथ minus one जब zero से multiply होगा तो zero आ जाएगा minus और जब two multiply होगा one के साथ या one multiply होगा two के साथ एक ही वाद है अगर two को one से multiply करते है या one को two से multiply करेंगे पर भी हमारे पास result सेम ही आ रहे हैं आपर, 0-2 हमारे पास आगया, minus 2, minus 2 हमारे पास, इस ही matrix का है determinant, इसी तरह हमारे पास part number third है, c is equal to 3, 2 and 3, 2, जब हम इसका determinant लेंगे, determinant लेने के बाद first element multiply हो जाएगा last के साथ, और जो second element हो का, वो multiply हो जाएगा third के साथ, तो बन जाएगा 3 multiply by 2 बन जाएगा 6 और 2 multiply by 3 बन जाएगा 6 तो 6 minus 6 is equal to 0 तो यहाँ पर first question में हमने just find out करना था कि हमने कैसे find करना है इस question के दो पार्ट से इसको आप लोगों ने खुद पटेल करना है अब हम यहाँ पर question number 2 की तरफ आ जाते हैं question number 2 में हमने find which of the following matrices are singular और non-singular इस question में हमने बताना है कि कौन-कौन से matrices हमारे पास singular है या कौन-कौन से non-singular है सबसे पहले हमें इसका determinant point करना होगा हमारे पास matrix A है part number 1 3, 6, 2, 4 हम जब इसका determinant लेंगे तो determinant लगनेने के बाद यह बन जाएगा 3 multiply by 4 और 6 multiply by 2 या 2 multiply by 6 जब 3, 4 से multiply होगा तो 12 आ जाएगा और 6 जब 2 से multiply होगा तो इसे भी 12 आ जाएगा अब हम आ जाते है part number B की तरफ B में हमारे पास है 4, 1, 3, 2 इसी question का जो part 2 है matrix B है हमारे पास इसका जब हम return लेंगे, return लेने के बाद हमारे पास जो first element होगा वो multiply हो जाएगा तरड के साथ, last के साथ और जो second होगा वो multiply होगा तरड के साथ, 4 multiply by 2 बन जाएगा 8 और 1 multiply by 3 बन जाएगा 3 जब हम eight से three को minus करेंगे तो five आ जाएगा और five हमारे पास एक non zero number है ये zero के बरावर नहीं है, तो किसी वज़ा से हमारे पास जो B होगा वो एक non singular matrix होगा और इसको हम आलड़ी पिछते lecture में discuss कर चुके हैं, कि जब भी हमारे पास किसी भी matrix का determinant non zero आ जाए, तो वो matrix non singular बन जाता है, तो ये B जो होगा ये non singular के लाएगा और यहाँ पर A जो होगा, A singular के लाएगा, इसी तरह हम इस matrix C का और matrix D का भी determinant find out असानी के साथ कर सकते हैं, इसमें हमारे पास ऐसी कोई restriction नहीं है, या कोई हमारे पास मश्किल काम नहीं है, जिस determinant find करना है, और डिटर्मिन पाइंट करने का तरीका क्या है, कि जो first element है, वो multiply हो जाता है, last के साथ, और जो second element होता है, वो multiply हो जाता है, third के साथ, और यहाँ पर हम determinant, जो हमने सीखा है, व इसको order की होगा, वो two by two होगा, इन्शाल्ला आगले lecture में हम question number third करेंगे, question number third में हमने find out करना होगा, मैट्रिक्स का मैट्रिक्स का मैट्रिक्स का मैट्रिक्स करना सीखेंगे, तब तक के लिए, अल्ला हाफिस.